जय माता की सबी बच्चों को आचा करते हैं मा की दया से आप सब कुशल मंगल होंगे आज बात कर लेंगे उन बच्चों की जो बच्चे दरबार से जुड़े हैं जिन्होंने चानल को सब्सक्राइब किया और हमारी चानल से जुड़े हैं वो मंत्र मांगते हैं कुछ YouTube से कोई मंत्र उठा के उसको जपने लग जाते हो उसके बुरे परिणाम भी हो सकते हैं शायद आपको कोई नहीं बताएगा कुछ लोग होते हैं जो पैसे के लालच में पैसा कमाने के लिए कुछ विचार लाईने जोड़के लिख देते हैं निचे लिख देते हैं मेरे गु गुरूँ से हासिल किया उसको ऐसे थोड़ी ना किसी को ऐसे भी खेर देगा यूट्यूब के उपर के भी इसका अपमान कर देगा नहीं क्योंकि मंत्र शक्ति ऐसी होती है जिसे देवी देवता से कार्य लिया जाता है अगर हम कार्य सिद्धी चाहते हैं तो हमें मंत्र कैसे होगा गुरू की देख रेक में होगा बीना गुरू के आप मंत्र अगर सिद्ध कर लेते हो और उसको चला देते हो तो देखिए अगर आप बीना गुरू के मंत्र आपने सिद्ध कर भी लिया और आपने उससे दूसरे बंदे का किसी का कार्य कर भी दिया तो बेटा आ आप वान मंत्र है और आम जैसे मंत्र आपने मांग लिया तो गर आप लगतार दरबार से जुड़िए लगतार हमारे संपर्क में रहते हैं लगतार हमें कोमेंट करते हैं अगर किसी बच्चे को सच में समस्चा और माता काली अगर चाहती है माता पाथरी वाली तो आपको ज़रूर दरबार में बुला के लाएंगी वो हमें दरबार में भीड़ी कठा नहीं करने हम दरबार सिर्फ उन लोगों के लिए लगाते हैं जो वाकई में दुखी हैं जिने काम धंदे को चलाती है अगर आप उन पर विश्वास करते हो सारा खेल भक्ती में भक्ताई में विश्वास का होता है बाकी ना तो मा किसी को दिखती है जो लोग बोल देते हैं कि हमें मा दिखाई देती है हमें मा के दर्शन हो चुके हैं जिनको मा के दर्शन हो चुके है वो हाँ स्वपन के माध्यम से आपको जुरूर्मा के दर्शन हो सकते हैं इसमें कोई जूट नहीं है पर हमारा मकसद ये नहीं है कि हम लोगों को भड़काएं भटकाएं या उनके जो भक्ति मार्ग में वो चले हुए हैं उससे दूर कर दें उनके दिमाग में कोई वैहम डाल द करो शुद्ध भावना से करो और हमारे दर्बार से जब किसी का कार्या बनता है तो सिर्फ मा की कड़ाई ली जाती है इसके अलावे एक पैसा भी हमारे दर्बार से नहीं लिया जाता अगर कोई पूछा लेने के लिए आता है तो पूछा के लिए सिर्फ हमारे दर्बार मे 11 रुपे के अर्दास लगवाई जाती है वो आपकी श्रद्दा पर निर्बर करता है आप कितने चड़ाते हो अर्दास में 101 के अर्दास लगाते हो 51 की लगाते हो आपकी श्रद्दा के उपर निर्बर होता है क्योंकि पूछा कभी खाली नहीं लेनी चाहिए क्योंकि इससे गुरू बहार चड़ता है वो आपको पता ही है हमने पहले भी अपनी वीडियो में बोला है तो देखें बच्चे अगर आपको मंतर चाहिए मंतर दिख्षय लेनी है तो आपको गुरू धान करना आवश्यक है और अगर आप भी न गुरू के कहीं से यूटूब से कोई मंतर उठा लोगे तो इसके आपको नुक्सान भुगतने पड़ते हैं क्योंकि जब आप मंतर जाप करते हो तो आपके चारो तरफ जो गुरू होता है गुरू मंतर का पहरा लग जाता है तो मंतर जाप से नकारात्मक और सकारात्मक नेगटिव एंड पोजिटिव दोनों तरह की उरजाई खिचती है और आपको पता ही अगर आप जाप करने बैठ गए तो और नकारात्मक उरजाप के घर में प्रवेश करेगी मंतर जाप से दोनों ही उरजाई खिचती है क्योंकि आपके पास गुरू है गुरू ने आपको रक्षा दी है गुरू मंतर से आप अपना घर जो है कीलन बंधन करके जाप करने बैठते हैं तो उससे आपके परिवार पर कोई बुरे थाक्त नहीं पड़ता और अगर आप भी न गुरू के कोई मंतर जाप कर रहे हो कहीं से भी उठा कर तो उसके परिणाम आपके परिवार को और आपको बुरे भुगतने पड़ सकते हैं तो इसलिए कहा जाता है कि भटको मत अगर आपको मंतर चाहिए तो आप गुरू दिख्षा लो किसी भी दरबार से लो किसी भी अच्छे गुरू से जो आपके बिगड़े कारे बनाने में सक्षम हो जिससे आपके घर में जो काम आपके खतम हो रहे थे बिगड़ रहे थे और उनके यहाँ आपने साल 6 महीने आप गए और आपके सारे कार्य सीदे हो गए और उन्होंने आपकी जो शक्ति सवारी है शान्त कर दिया उसको वो गुरु आपके लिए सही होगा ऐसे नहीं है कि बेटा आपने यूट्यूब पे देख लिया कि हाँ इनके पास तो बहुत भीड जमा हो रही है कि देखे कुछ लोग दिखावे के पीछे भागते हैं और भीड जमा करने के उनको आदत होती है जबकि हम ऐसा कुछ नहीं चाहते क्योंकि हम दरबार सिर्फ उन दुख्यों के लिए लगाया है जिने वाकई में इलाज की जरूरत है और मां उन्हें स् इच्छा हुई तो आप दरबार तक जरूर पहुंचोगे किसी ने किसी माध्यम से आपको दरबार का अड्रस जरूर देंगे तब तक के लिए मा की सेवा करती रहिए खुश रहिए और जाय माता की